Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए आज हम लोग पटिया मछली बनाते हैं, इसको गैंची मछली भी कहते हैं। तो यहाँ पे हम, मैंने यहाँ पे आधा के जी मछली ले लिया है। ये बहुत छूने में बहुत चिकना होता है, आप हाथ से अच्छे से पकड़ नहीं सकते हैं, इतना स्लिपरी होता है। तो इसको हम इसका चिकनापन दूर करने के लिए सबसे बेस्ट है, हम लोग इसको राख से साफ़ करेंगे। तो ये मेरे पास गोईठा वाला राख है, तो इसी से हम लोग रगड़ रगड़ के साफ़ करेंगे। तो इसको मैंने ऊपर से डाल दिया है और इसको हाथों से इस तरह से रगड़ देंगे। रगड़ देने से इसका सारा चिकनापन दूर दूर हो जाएगा, ताकि आपको बनाने में या साफ़ करने में आसानी होगा। तो सबसे पहले इसका चिकनापन दूर करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए इसको मैंने इस तरह से रगड़ लिया है। देखिए एक एक मछली को इस तरीके से रगड़ लेना है ताकि इसका सारा चिकनापन दूर हो जाए। तो चलिए अब इसको क्या करते हैं, हम पानी डाल करके हम लोग साफ़ कर लेंगे। अब हम लोग उसको क्या करेंगे, इसको काट करके हम लोग अच्छी तरह से बनाएंगे। तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगी कि इसको काट किस तरीके से काटते हैं, किस तरह से इसको साफ़ करते हैं। तो देखिए मैंने एक दो पानी से धो लिया है, सारा इसका चिकनापन ख़त्म हो गया। लेकिन हाथ में ये देख रहे हैं ना, ये मछली का ये पंख है, दोनों साइड में पंख है। ये पंख को काट देना है, आगे का मुंह को काट देना है। तो हाथ में राख लगा लीजिए ताकि वो स्लिप नहीं करे और आपको पकड़ने में आसानी होगा। तो देखिए इस तरह से हाथ में राख लगा लेना है और इस तरीके से पकड़ पकड़ के काटना है। और इसको सर को आगे, सर के आगे वाला हिस्सा को इसको काट के हटा देना। और यहाँ पे पेट के पास थोड़ा सा कट करेंगे ताकि इसके अंदर का गंदगी जो होगा इसको हम इस तरह से खींच के साफ़ कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से साफ़ हो जाएगा। और एक और थोड़ा सा एक आगे से कट मारेंगे, बस इतना यहाँ साफ़ है। तो इसी तरह से हम लोग सारा machali को हम लोग बना लेंगे, देख सकते हैं। तो मैंने सारा machali को बना लिया है। चलिए हम इसको दो तीन पानी से अच्छी तरह से पहले धो लेंगे ताकि इसमें जो राख लगा हुआ वो सारा साफ़ हो जाए। तो देखिए मैंने साफ़ कर लिया है, एक बार और साफ़ करेंगे। इसको हम लोग नमक डाल के साफ़ करेंगे ताकि इसका जितना कड़वापन है सारा दूर हो जाए। तो यहाँ पे मैंने नमक ले लिया है। अब हम लोग इसी नमक को लेके पूरा रगड़ लेंगे अच्छी तरह से। फिर एक दो पानी से अच्छी तरह से धो धो लेंगे। देख सकते हैं नमक डालने से कितना नीचे गंदगी दिख रहा है आपको। तो चलिए हम एक दो पानी से और धो लेते हैं अच्छी तरह से। देख सकते हैं मछली बहुत अच्छी तरह से साफ़ हो चुका है। तो चलिए अब आगे का प्रोसेस करते हैं। इसको मैरिनेट करने के लिए हम लोग मसाला रेडी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सरसों ले लिया है, लहसुन है, मिर्च है। आप यहाँ पे राई भी ले सकते हैं, मैंने काला वाला भी सरसों ले सकते हैं। तो चलिए इसको हम लोग पहले मिक्सी मिक्सी जार में डाल करके इसको चला लेते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेंगे।
तो देखिए इसमें हम लोग और मसाले मिलाएंगे। तो यहाँ पे मैंने धनिया ले लिया, थोड़ा सा जीरा ले लिया, थोड़ा सा गोलकी ले लिया है। इन सभी को भी डाल करके हम लोग अच्छी तरह से इसको बारीक पीस लेना है। तो देखिए पिसा चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने निकाल लिया है। इसमें अब हम लोग कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जिसमें आएगा हल्दी। मैंने छोटा चम्मच से यूज कर रही हूँ, तो मैं देख सकते हैं कि कितना यूज किया है। साथ ही में यहाँ पे कश्मीरी मिर्च तो एक चम्मच है। इन सभी को हम लोग क्या करेंगे, मिला देंगे मसाला को। तो चलिए ये मसाला बनके बिल्कुल रेडी है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ जो मछली धोया हुआ है इसे में हम लोग मिला देंगे थोड़ा सा। इसको डाल करके मिला करके हम लोग मछली को फ्राई करेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। इसको मिला देते हैं। तो यहाँ पे हमको हल्दी थोड़ा सा कम लग रहा था, तो मैंने थोड़ा सा और हल्दी डाल दिया है, क्योंकि मसाला मैंने हल्दी यूज़ नहीं किया है। तो चलिए मैरिनेट तो मैंने करने के लिए रख दिया। चलिए कढ़ाई में सरसों का तेल डालते हैं। इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लगेगा ताकि इसको फ्राई करना है। अब फ्राई करके इसमें हम लोग को मसाला भूनना है। तो चलिए आपको तेल में जितना आ जाए उतना मछली डाल के हम लोग फ्राई करेंगे। जब एक साइड से अच्छी तरह से पक जाएगा उसके बाद ही आगे पलटेंगे, बीच में हम लोग टच नहीं करेंगे ताकि नहीं तो टूट जाएगा, मछली टूटने का डर रहता है। तो देखिए एक साइड से अच्छी तरह से लाल हो चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको पलट देते हैं। सब मछली को अब हम लोग पलट देंगे। और हम लोग इसको तलने के लिए थोड़ा देर छोड़ देते हैं। तो देख सकते हैं दूसरे साइड से भी हो चुका है। तो चलिए अब इसको हम लोग क्या करते हैं, निकाल लेते हैं सारी मछली को। तो इसी तरह करके हम लोग सारा मछली हम लोग तल लेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने सारा मछली को तल लिया है, तो देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग मसाला के लिए करते हैं। तो मैंने उसी तेल में मैंने पचफोरन का फ़ोरन दिया है। पचफोरन का टेस्ट अच्छा आता है। बाकी जो मैंने मसाला आपको दिखाया था वही मसाला को हम लोग सारा डाल देंगे। और कटोरा में लगा हुआ तो थोड़ा सा पानी उसको खंगार के डाल देंगे। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, मसालों को अच्छी तरह से भूंजेंगे।
थोड़ी देर भूनने के बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा टमाटर को मैंने मिक्सी ग्राइंडर में चला दिया है। आप चाहे तो उसको बारीक काट के भी डाल सकते हैं। और हम लोग इसको अच्छी तरह से मसाला को भूंजेंगे कि जब तक ये तेल ना छोड़ दे। तो इसी बीच में हम लोग क्या करेंगे, धीरे मसाला लगभग भुंजा ही चुका है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, धनिया पत्ता का मैंने यहाँ पे डंटी डाल दिया है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो देख सकते हैं मसाला अच्छी तरह से भुंजा चुका है। अब हम लोग ग्रेवी के अनुसार हम लोग पानी डाल देंगे। और हम इसको अच्छी तरह से मिला देते ताकि मसाला सब अच्छी तरह से मिल जाए। अब हम लोग इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग हम लोग नमक डाल देंगे। तो हम लोग मछली में डाले थे, अब ग्रेवी के अनुसार हम लोग को नमक डालना है। इसको अच्छी तरह से मिला देते हैं। और हम लोग इसको उबलने के लिए छोड़ देते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं ये अब उबलने लगा है। अब हम लोग क्या करेंगे, सारा मछली इसमें हम लोग डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला देते हैं। और इसको हम लोग तीन से चार मिनट हम लोग उबलने के लिए रख देंगे। इसको हम लोग ज़्यादा नहीं बॉयल करना है, ज़्यादा उबालने से होता है ना मछली टूट जाता है, तो ज़्यादा बॉइलिंग बॉयल उबालने का ज़रूरत नहीं है। तो चलिए तीन से चार मिनट के बाद मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब धनिया पत्ता छीट करके हम लोग ढक करके रख देंगे। अभी खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप लोग मेरा चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं वीडियो देखने, thank you.